रिजल्ट जारी की जा रही है तो पहले हाई कोई की मेरे सुची का नहां से इस्प्रेय होगा यह जितने भी कारेक्राव अभी है यह पाउपी आपको बाद में भी लेवल हम करा देंगे किसलिए इसुपन भी जारी है अब मेरे मानी अजेट में से नियुदन करेंगी कि बस्वी के भूपने का और वनुख करेंगा करेंगा इसके रखा थाटते टेंड ये गोगे अवार्ण जलोजाँ और भॉजोग जयना लेका, आलोजाँ अजा प्पैंस है असफिता विकार पस्तरा प्रक्वास का बॉँषा और अरा विका जोगना है करने के लिए में आनिया से इसमें को निया रखती हूँ सबीकु मेरा नवश्कार और पुला आप सभी का हाथ देख स्वागर जो हाई स्कूल और हाई स्कूल बोर्ड एक्जाम के परिणाम है उसके कुछ मुख्य आंख्रे मैं आपके सामने रखना चाहूँगी पहले हाई स्कूल में चलते हैं वर्च 2024 के हाई स्कूल बोर्ड एक्जाम में कुल 3,440,220 चार्ट थमिलेट हुए से और इन में से 339,994 के परिणा बोशित किये गए उस्तीन चाथों का प्रतिशत 75.61% है जो कि गत वर्ष की तुलना में 0.56% अधिक है पिछले वर्षों की तरह इस वर्ष बीच जर्ट का पास परसेंटेज बोईस की तुलना में आधिक है उस्तीन बालिकाओं का प्रतिशत 79.35 है और बालकों का प्रतिशत 71.12 है एक और एनालसिस ये है कि कितने चास्र प्रतंग शेरी द्विती शेरी और स्विती शेरी में उतिर्ण हुए है प्रतंग शेरी में उतिर्ण हुए है चास्रों का प्रतिशत 34.56 प्रतिशत है जो की गत वर्ष की तुलना में 1.26% अधिक है प्रतंग शेरी में 36.29 प्रतिशत उतिर्ण हुए है और स्रिती श्रेणी में 4.75% दो परिक्षाक्ति ऐसे हैं जो पास श्रेणी में उतिर्ण हुए हैं हाई स्कूल के कुल 19,012 परिक्षाक्ति पूरग परिक्षा के लिए पात्र हुए है और सोटल 226 परिक्षातियों के जो परिणाम हैं हम विजिन कार्णों से रोके हैं इसमें से पंगरा नकल के प्रकरन है 6 जांच के कारण रोके गये हैं और जो सेश 205 है वो ऐसे परिक्षाति हैं जिनके फासता के अबाव के कारण आवेदर निरस्त हुए अब हम चलते हैं हाइर सेकेंडरी के परिक्षा परिणाम में हाइर सेकेंडरी एक्जाम में फुल 258,704 परिक्षाति समिले थ हुए थे और इन में से 258,575 के परिक्षा परिणाम गोशित किये गए हैं higher secondary में जो उतीन चात्रों का प्रतिशत है वो 80.74% है जो कि gut wash की तुल्णा में 0.78% अधिक है यहाँ भी same analysis प्रतल शेणी, विदी शेणी और शेणी में पास चात्रों का अगराम करें तो यह परिलक्षित होता है कि जो प्रतल शेणी में उतीन हुए हैं higher secondary में उनका प्रतिशत 34.07% है जो कि gut wash की तुल्णा में 7% अधिक है विदी शेणी में 42.22% उतीन हुए हैं और त्रिती शेणी में 4.45% पांच परिक्षार्थी ऐसे हैं जो पास शेणी में उतीन हुए हैं और higher secondary के कुल 22,232 परिक्षार्थी पूरत के लिए पात्ता रखते हैं higher secondary में 129 परिक्षार्थियों के जो करेणा हैं वो रोके गये हैं इसमें से 31 नकल के प्रकरण है, 6 जांच में हैं और सेश 96 जो है वो ऐसे परिक्षार्थी हैं जिनके पात्ता के अबाव में आवेदन निरस्थ हुए हैं जो विबार के आदेश आमसार इस वर्ष भी श्रैक्षनियत कर गत्रीदियों के लिए बोनस अंक दिये गए हैं इस तरह के जो बोनस अंक ट्राफ्ट करने वाले हाई स्कूल के चासर ग्यारा सो आठ है और हाईर सेकेंट्री के ग्यारा सो एकरतिस ये परिणाव हमारे मादिमिक शिक्षा मंदर के वेबसाइट पर देखा जा सकता है Thank you for your time and your attention अब दो साइपे प्री करके दो है रिए बूजित की आएगी प्री करके दोाइब आपोरा साइपे पर भी जाएगा जाएगी जो इसे ने सब कोपी है प्रूपी, हाल कपी इसाभी, usate, सब बूरा फोर्डर आपको देंगे नियुकि कॉझे जब अदिए है पूरा इस दूपी है इस ऐस फार कपी हम फूरा पोडर अपको देंगे करने मीश की मिष्आ के पिलीग तुराश्रेट्टर में हम अभी इस प्रिटर का चाहन सुन्हीं, हमें एक्री को में से कर कर दियाए नैएक्री के वर्टराइट में दिना जाएगा इसके बाद में सुची का रिए इसमें देखरेक्टर के, पहले थाइश्पूल का और फिर है टेकर देखरेक्टर के इसके ठी सर्में पिंदे, पिना पंबा बते इसमें । नमच्वी कर दिख के अधिया सिथत ज्यक्टर के में जिए ती जया फूस्तॉ है नाई सिमें तॉ पु कु छिना, כु कु शिना अढ़ु कहा करो कीBen जयतै कष़ें अभाई वद पना ज्समय ड़स, को पना लुट करो पौर्व दिसंया कीस पर घ्बसक्रनण टिसमय वगयर का को अधिस अहली जब टता है करि में सक्की कपी देंगे घर रहेंगे हाइज कपी दो नौ सेयर्च कुमार यादग अजिक के अजिक को गए है सब्सक्राइब गए को गए सुझे काँ में सुझी बगए है स्की काँटाइब इतने करें, सिर्केंदे करें या चला रहे हैं का आप लेकर है तो पोर्ट से से कर दीजे कुली कर देजए, को तरद पर देजे पोर्ट में अर्पीता शैली पुजूळ और आप सैंटेंता हैं प्ला प्लाप इतने करें? कुछ, कुछ, कम एक एक सकती है? कर्मली शांगेली है, किस दो दो कि यह स्ट भी क्या साथ, यह जी साओ, पापी हो लिए जल्दी का दे जल्दी गर दे जल्दी का दे जल्दी का दे चलो आपने स्वीड से करो जश्पू जश्पू पुरा निस्ट आपको दे रहेंगा यजची हरा ग्मौ रधना करेशма अरी हाल मौला कर दो मौला कर दो मौला कर दो मौला कर दो में रचे रेक्रेवाद वार नपस्ट पडेशे एक्रवाद में है, आप रचेंजी में महत रचेवाद सरे खाली मातम पिस्कित में है इस देमें वार रिप्रेस्ट, बोगा रिप्रेस्ट, बरावजा बजारी है 97% साइड के स्पीटी बरोगा में आटे और आईउशी लुपता साइड में दो थे इस प्राप में प्राप नेशी लुपता इस प्राप में दो थे लुपता जास कुई ख़े लिह पर दापो आप करे आप करेंड तो पाइर में की लोग हैं इसने एक अगर इसने आप तब हरा इसने को तो फलेंडेरी एक जान्टी का चैनल्या और सुप अबरबार आप लेजोगे ले लुटे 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 लुटेश्ट पर अजिदी सोग्ट इमानसी टेश्ट से बंढे दो, है, को दिको लिशाब लुटेश्ट एवर्पियो को वां तर लुटेश्ट आपको दिया है तो सिम्रन को मिले है 99.5 शूनी प्रतीशत माक्स गरियाबंद की होनीश्या को सेकेंड रैंक मिला है बड़ी कबर 36 गर में चात्रों का इंतजार खत्म हो गया है और रिजर्ट्स जारी हो चुके है लड़कियों ने बाजी मारी है और रिजर्ट्स भी हम आपको बता देती हैं तेंथ की अगर हम बात करें तो सिम्रन ने बाजी मारी है सिम्रन शब्बा जिनने 99.5 शूनी परसंटेज मिले हैं और श्रियांश कुमार यादव थर्ड पोजीशन पर है थर्ड राइंग कुरों ने हासिल किया है 98.17 परसंट लाकर 10 में और 12 के भी रिजर्ट्स गोशित हो चुके हैं 12 में भी लड़कियों ने बाजी मारी है शुर्वाती तीन जो टॉपर्स हैं वो लड़कियां ही है और बारवी की आपको दिखा देते हैं महक अगरवाल जो कि फर्स्ट हैं फर्स्ट ट्राइंग हासिल किया फर्स्ट टॉपर महक अगरवाल 97.40 परसंट उनको मिले मार्क्स और कोपल सेकंड टॉपर हैं जिनने 96.80 परसंट मिले और आयूशी गुपता जो की थर्ट टॉपर है थर्ट टॉपर में दो लोगों का नाम था आयूशी गुपता एक का नाम 96.80 परसंट उनकों ने हासिल किये हैं तो लड़कियों ने एक बार फिर बाजी मारी है अगर देखा जाए तो दसवी और बारवी के रिजर्ट्स पिछले साल के मकाबले काफी अच्छे हैं 2023 में 75.05% था दसवी का जोकी इस बार बढ़ा है और बारवी के रिजर्ट की बात करें 2023 में तो ये 79.96 था जोकी इस बार बढ़ा है परसंटेज युगल तिवारी सम्वाद अतर साज हो गए है युगल इस बार लड़कियों ने बाजी मारी है 10-12 के रिजर्ट गोशित हो गए है पिछले साल के मकाबले इस साल बहुत अच्छा प्रदर्शन राचात्रों का युगल आपकी अवास ठीक से नहीं पहुच पारी है अलाकि दर्शकू को पता दे कि 2019 में 2019 अगर हम देखे इस पूरे डेटा को तो 2023 तक काफी अच्छा प्रदर्शन चात्रों का रहा है और इस बार भी चात्रों ने 2023 के मुकाबले 2024 में बहुत अच्छा रिजल्ट्स यहां पर लेकर आए हैं चात्र चाहे वो हाईर सकेंडरी के हो या फिर हाई स्कूल के भी हो दस्वी और बारभी के जो नतीज़े जारी हुए हैं उसमें लड़कियों ने बाजी मारी है फर्स त्री टॉपर्स के नाम हम आपको दिखा रही है तेंथ की अगर बात करें तो तेंथ की जो टॉपर है वो सिमरिन शब्बा जिन्नोंने 99.50% हासिल किये हैं आप जा भी सकते हैं के जो आधिकारिक ओफिशिल वेब साइट है जो हम आपको लगातार दिखा रही है फ्लाश कर रही है साड़े बारा बजे का वक्त रखा गया था जब रिजल्ट आ जाएंगे और करेंट साड़े बारा बजे रिजल्ट आ गया सबसे पहले नियोज 18 मध्यप्रदेश शत्त के अरांस्मेंट आपको हमने दिखाए और कौन है जो जिसने बाजी मारी है किसने टॉप किया ये भी आप देख रहे हैं पहले सान पर सिम्रिन शबाव दूसरे सान पर होनीशा जिनको 98.83% मिला तीसरे सान पर श्रयांस कुमार यादव हैं हायल्स स्कूल के दिखा रहे हैं आपको जिनको 98% मिला बारवी में महासमुन की महक अगरवाल ने टॉप किया है और महक अगरवाल ने 97.40% के साथ ही फस्ट पोजिशन हासिल किया है और दूसरे अगर हम बात करें दूसरे पोजिशन की तो सेकेंड टॉपर कोपल हैं जिनने 96.80% मिला आयूशी गुपता औ दो ऐसे चात्र हैं जिननोंने 3rd rank हासिल किया थर्ड टॉपर हैं ये 12th स्टांडर के जिनने 96.80% मिला है तो कुल 6 लाग से भी ज्यादा चात्र ऐसे थे जो परिक्षा में शामिल हुए थे सबसे बड़ी बात है कि लड़कियों का डंका लड़कियों ने बाजी मारी है अच्छले साल के मकाबले 1% जादा बताया जा रहा है नाम लगतार हम आपको दिखा रही है वेब साइट पर भी आप जा सकते हैं जो ऑफिशल वेब साइट है रचातीजगर बोड की उस वेब साइट पर भी आप जाकर रिजल्ट देख सकते हैं क्योंकि रिजल्ट्स को ज दसवी और बारवी के नतीजे गोशित होने के साथी अब स्टूरंस के लिए सुनारा मौका है कि वो अपने भविश्य को और भी सही तरके से आगे चुन सकेंगे फैसला ले सकेंगे भविश्य के लिए चात्रों का इंतजार क्योंकि खत्म हो गया है एक्जाम देने के बाद c दसवी और बारवी के नतीजे गोशित क्योंकि हो चुके हैं किसने बाजी मारी है ये भी हम आपको दिखा रहे लेकिन उससे पहले कई ऐसे भी ट्वीट्स और कई ऐसे पोस्ट हमने आपको दिखाए जिसमें लिखा था कि निराश होने की जरूरत नहीं कुछ ही ऐसे पेप कर दिया गया है कि अब पसंद राजें चोद्रिक साथ युगल तिवारी राइपूर्ट शटिस गर्वें तो ये तस्वीर आप देख रहे हैं जाब आरवी में दूसरी टॉपर कोपल अंबश्ट जिनको जिनके नाम भी आपको दिखाए गए और जिनके परसंटेज भी आ बहुत अच्छे नतीजे दिये हैं 2023 के मुकाबले इस बार जो परसंटेज है पास होने का वो बढ़ा है और सबसे बड़ी बात ही है 12 की अगर परसंटेज इसकी बात करें तो महक अगरवाल जो की फर्स टॉपर है उनने 97.40% मिला इसके अलावा कोपल जो की सेकेंड टॉप तो बोर्ड एक्जाम्स के रिजर्ट्स चारी कर दिये गए हैं और यह तस्वीर आपके टेलिविजिन स्क्रीन पर आज 36 गढ़ में छात्रों का इंतजार खत्म हो गया और एक वेबसाइट cgbsc.nic.in पर आप नतीजे देख सकते हैं सबसे पहले न्यूज 18 मदिपरदेश 37 गढ़ने जो रिजर्ट्स चात्रों के जो टॉपर्स है उनके नामों का ऐलान किया आप बारेवी में बरोदा बाजार के कोपल जो है वो सेकेंड रैंक पर रही है और मह महेट महेट अगरवाल फर्स्ट रैंक पर फर्स्ट टॉपर और इसके साथ ही आयूशी और प्रीती थर्ट टॉपर है च्वेल्थ की अगर बात करें तो और टेंथ के भी रिजल्स का एलान जब हुआ लड़कियों ने बाजी मारी है और टेंथ में भी जो फर्स्ट टॉप 75.05% जो चात्र है वो पास हुए थे और 12 की बात करें तो 79.96% जो है चात्र पास हुए थे लेकिन इस बार यह आखड़ा बढ़ा है 1% यह आखड़ा बढ़ा है 10th के लिए और 5% लगभग बढ़ा है 12 की चात्रों में जिन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है तीसरे स्थान पर श्रयान श्कुमार यादव है हाई स्कूल के बारवी में महासमुन के महत ने नाम कमाया और उन्होंने टॉप किया है अच्छे रिजल्स अच्छे पॉसंटेज लाकर तो दसवी और बारवी के नतीजे घोशित हो गए हैं 36 गर में बारवी बोट परिक्षा के परिणाम जारी हो चुके हैं और उन परिणामों को भी हम आपको दिखा रहे हैं नतीजे cgbse.nic.in या फिर आप results.cg.nic.in पर जाकर देख सकते हैं इस पर students roll number और detail के साथ ही आप अपना result देख सकते हैं फिलाल जो toppers हैं उनके results और कैसे उनके percentages आए हैं यह हम आपको दिखा रहे थे पिछले साल अगर देखा जाए तो बारवी में लगबख 79.96% चातर पास हुए थे और इसमें इस बार जो है 81% तो जो लड़किया हैं उन्होंने बाजी मारी है और 77% लड़कों ने बाजी मार हैं और 69% के लगबख लड़के पास हुए हैं दसवी में राहूल यादव और बारवी में वीधी ने टॉप किया था पिछले साल की अगर बात करें 2023 की और इस बार सिमरिन शबा जो के 10th की हैं उन्होंने सबसे जादा percentage हासिल किये हैं 99.50 और साथी महेक अगरबाल 12th की पर है जो 36 गड़ बोड का जो दसवी का रिजल्ट है वो पिछले 5 सालों में करीब 7% तक बढ़ा है जबकि 12 में सफल होने वाले विध्यारतियों का प्रतीशत 1.5-3% तक बढ़ा है साल 2020 की भी अगर हम बात करें तो इसके बात के वर्षों में 10 वी के नतीज़ों में 70% से जादा जो है इजाफा देखने को मिला है यूगल तिवारी संबदाता साजूर गए है यूगल इस बार लड़कियों ने बाजी मारी है और उससे भी बड़ी बात यह है कि वोट परसेंट माफ की जाएगा जो परसेंटेज इस बार आए हैं बचों के वो बहुत अच्छे प्रतिसात है और इस वक्त हम मौझूद है और आप देख सके हैं मादविक सिचा मंडल बूर्ड है वहाँ पर मौझूद है अगर हम बात करें तो देखें जो सिमरन सब्बा है जो जस्पूर की रहने वाली है और उसने यह टाप किया है वो छात्रा है और इसके अलावा जो होने से वो भी छात्रा है और अगर हम बात करें तो बालावत की बीटिया है उसे ने भी टाप प्वाइ पर अपना इस्थान जमा लिया है घाप 10 की सूची में अगर हम बात करें तो जो छात्राय है उनकी संख्या अधिक है अगर हम देखे तो पूरे दस चात्राओं में आठ जो चात्राएं हैं वो चात्राएं हैं तो यह से साब जाईर है कि चात्राओं ने बाजी मारी है और खास बात यह है कि पूरे जो ग्रामिड अंचल के जो परतीबावाय चात्रा है उतने अपना जो उरकी पढ़ने वाली है रायपूर की छात्रा है तो यह कहा जा सकता है कि छात्राओं ने बाजी मारी है और जो ग्रामिड अंचल की प्रतिबा है उसने एक बार फिर ये साबित कर दिया है बता दिया है कि आखिर मेहलत और लगन का से जो पढ़ाई करते हैं उसका परिणा है तो कहा जा सकता है कि जिस तरह से परिणाम आए हैं काफी सुगत परिणाम है अब पिछले जो परिछा परिणाम के बरिस्पद इस समय रिजल्ड भी काफी अच्छा रहा है और जिस तरह से चात्र चात्राओं ने जो तैयारिया की है उसका प्रतिसाद अच्छा मिला है और अच्छे जो चातर चत्राएं हैं उनका मेहनत है इस पर शुरूप से सामने हैं वो दीकरा है जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि उनकी मेहनत ही तो है जो रंग लेकर आई है उससे भी बड़ी बात ये कि युगल च्छतीस गड़ बोड काफी डिफिकल्ट होता है ऐसा नहीं कि बहुत आसान होता है जो हमारे विवर्ज हैं उनके बारे में क्या कहा गया जी देखे बहुत सारे ऐसे जो चात्र हैं जो अस्फल जरूर हुए हैं कुछ चात्र चात्रों के परिडाम है वो रोके गए हैं लेकिन अगर हम overall result की बात करें परिडामों की बात करें तो परिडाम पिछले साल के बरिश्पद बहतर रहे हैं एक वक्त ऐसा था COVID-19 का जो दोर चार रहा था तो छातर छातराओं की परिच्छा जो पढ़ाई है वो सीमित होकर रही गई थी ओल्लाइन परिच्छा के माध्यम से जो छातर छातराएं हैं वो परिच्छा दे रहे थे लेकिन अब परिच्छ के चातर छातराएं COVID-19 की महमारी से उबर चुके हैं और सीधा अपने मुख्यधारा में सीधा जो इसकुल की पढ़ाई होती है उस पर लोड़ चुके हैं तो ये परिणाम बताता है कि उस समय के जो रिजट थे उस समय एक दबाव था और आखिर आनलाइन पढ़ायती सब के मन में संसर था लेकिन जब चातर छातराएं इस तरह से जो जाकर के परिच्छा दिये हैं इसकुलों में उनके परिच्छा कंडर्ट की आई गये हैं तो अगर खास बात यही है कि नकल प्रकरण है उसमें भी कमी आई है और कुछे चातर चातराएं है जिनके परिणाम को जाज की वज़ा से रोका गया है तो कुल मिला कर यह कहा जा सकता है कि रिजल काफी शुकद है काफी अच्छा है कुछ अस्पलताएं भी हाथ लगी है लेक आप अपने जो पढ़ाई है मेहनत करके अपने रिजल को सुधार सकते हैं जी ठीक है रिजल्ट के जारी होने का इंतजार तो हर चातर कर रही रहा था लेकिन जो बच्चे अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है क्या वो इसके बारे में कंप्लें रेजिस्टर अगर करे इसके बारे में क्या जानकारी साजा की गई? तो चातर चातर हैं पूछते थे सवाल भी करते थे और अपनी जिग्यासाओं को ब्यक्त करते थे और उन्हें जो है एक्सपर्ट के माध्धम से राय मश्वरा दिया जाता, सला भी दिया जाता था तो यह है कि किसी तरह के हातास नहों निरासा नहों इसके लिए सुरू से ब्यवस्ताएं हैं वो की गई थी तो खास बात यही है कि परिणाम अच्छे आये हैं और इसमें जो चातराओं ने जो बाजी मारी है पहले की बाती इस बार भी जो चातराओं ने एक आगरता के साथ जो पढ़ाई की है और उनकी मेहनत है वो साप तोर पर दिख रहा है और इसलिए तो जो कई ऐसे हम अभियान देखते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे अभियान आज उनको साकार करती यह बेटिया जब हम यह नतीजे देखते हैं तो हमारा सीरा गर्व से और भी जादा चौड़ा हो जाता है वाकई में लेकिन री चेकिंग पेपर्स क कि अगर करानी हो स्टूडेंट्स को या फिर वो असंतुष्ट अपने मार्क्स से तो उन्हें वक्त कितने समय का दिया गया है कैसे वो ऑनलाइन जाकर चीजों को देख सकते हैं क्वेरी अपने पूरे क्लियर कर सकते हैं इसके बारे में क्या कुछ वहाँ पर जानकारी साज लेकर या फिर वो असंतुष्ट है री चेकिंग वो चाहते हैं या फिर वो चाहते हैं कि वो उनका मार्क्स उनको जतना आना चाहिए था उतना उन्हें नहीं मिला तो इसके लिए कितना वक्त दिया गया है चातरों को और क्या वेबसाइट पर ही वो कर सकते हैं ठीक है यूगल मैं आपके पास दोबारा होंगी जानकारी मिल रही है कोपल हमारे साथ उड़ गई है जो बार्मी की सेकंड टॉपर है कोपल नियूज 18 पर आपका बहुत स्वागत है आपको धेर सारी शुपकामना है 96.80% अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आपको हासिल हुआ है सबसे पहले तो कैसा फीलिंग आपको लग रहा है आपने क्या तुरंट साड़े बारा बज़े ही वेबसाइट खोल दिया था अपनी मेहनत के बारे में कुछ बताईए और उन बच्चों के लिए भी कुछ बताईए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं आगे मैं बस कंसिस्टेंटली पढ़ाई करने से यही रिजर्ट में को प्राप्त हुआ है ऐसा नहीं है कि मैंने 10-12 गंटे पढ़ाई की हूँ चार पाच घंटे की डेली पढ़ाई बस एक्जाम टाइम में फोड़ा मीडिया से दूरी इसी से मुझे इतना इस्टेंटेज माई टीक है आपके डेली स्केडियूल की बात करें अगर चुकि यह इतना एजी नहीं है कि 96.80 परसंट को इला पाई वो भी चातीजगर बोर् किसी दिन बहुत जादा पढ़ाई हो जाती थी कभी-कभी नहीं होती थी कूल में तो डेली ग्लासुस चलती ही थी और मेरे ममी पापा है वो एकदम बेसिक्रिंट है तो उनके वज़े से जो मेरा पढ़ाई का शेडियूल था वो एकदम फेक्स है लाइक के हर देन में दो तीन घंटे तो पढ़ना ही है अब वो कभी भी पढ़ें जब मेरा मन हो ठीके बने रही है कोपल वापस से आपसे बात करूंगी कि हमारे साथ श्रेयांश कुमार यादव भी जुड़ गए हैं जो कि टेंथ के थर्ट आपर है 98.17% श्रेयांश आपको बहुत बधाई कैसा लग रहा है आपको और कितनी महनत करनी पड़ी कुछ एक्सपीरिंस अपना शेयर कीजे अच्छा तो बहुत लग रहा है मैं इतना परसेंट आया और महनत तो सुरू से की थी समय विकेशन से नाइंट के बाद से स्केजूल कैसे फॉलो किया आपने आपने कब रिज़ल्ट देखा और अपका फर्स्ट फिलिंग 각 republic पर फिर नुज में थर्ट रंकर देखे तो बहुत खुश हो गए पिर सब लोग आने लगे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से था एक्सपेक्टेशन के हिसाब से था अरपिता भी हमारे साथ जुर गई है जोकि फो टॉपर है अरपिता बहुत बहुत बधाई आपको न्यूज पर आपका बहुत स्वागत है क्या कहेंगी फिर्स्ट फिलिंग कैसी है आपकी और रिजल्ट देखने के बाद कैसा लगा किसको श्रैदेंगी पिता से संपर्क नहीं हो पारा फिला लेकिन तमाम वो टॉपर्स जिन्होंने अच्छे रिजल्ट्स हासिल किये हैं वो हमारे साथ बने हुए श्रैंश हमारे साथ लगातार बने हुए श्रैंश आपके डेली स्केजूल को थोड़ा समझना चाहेंगे कितने घंटे आप देते अच्छा जैसे कई बार ये मिठ भी होता है कि चार-पांच बजे बच्चे उठ जाते पढ़ने के लिए और वो पढ़ाई बहुत जादा असरदार होती है क्या कुछ ऐसा भी आपने किया अच्छा कोपल भी हमारे साथ जुड़ी हुई है कोपल 12 की सेकेंड टॉपर है कोपल सोशल मीडिया से लोग कहते हैं कि बहुता डिस्ट्राक्शन होता है आपने सोशल मीडिया का अड्वांटेज कैसे लिया कि सोशल ऐड्वांटेज कैसे लिया क्योंकि सोशल मीडिया कहते है कि बहुत ज़्म बात की से प्रेंड्च और नहीं था कि मेरे पस मेरे परसनल फोन नहीं था तो मेरे पारेंस के फोन को मैं लेती थी तो मेरे हमेशा मॉनिटरिंग होती रहती थी कि मैं करें डिस्ट्रैक्ट ना हो जाओं बस पढ़ाई के लिए यूज किया है मैंने भी सोचल मीडिया बहुत काम आया है लेकिन बस आज पास और कह क्या आपको मेरी आवाज आ रही है यस माम आ रही है बहुत बहुत बढ़ाई आपको न्यूज 18 पर आपका बहुत स्वागत है क्या फीलिंग है आपकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से परसंटेज आए हैं क्या कहना चाहेंगी अच्छा आप श्रेक इसको देना चाहेंगी कैसे अपने टाइमिंग निकाली पढ़ाई के लिए क्या सबसे ज़्यादा आपको डिफिकल्ट लगा सबसे पहरा है तो मैं अपने स्कूल के टीशेट और अपने होस्तिल के वाड़न को इसका से देना चाहेंगी और अपने सेल्फ स्टेडी जो टाइम में देटी थी वो और सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट आपके लिए क्या था क्रैक करना तो आप टॉपर्स को सुन रहे हैं जो टॉपर्स 10 से लिके 12 तक के टॉपर्स हमारी कोशिश है कि हर टॉपर्स की आवाज आप तक पहुँचाए ताकि आप अपने रिजल्ट से निराश ना हो बल्कि कैसे आगे बढ़ना है आगे क्या प्लानिंग करनी है इस पर विचार करें इस पर काम करें क्युकि लगतार नाम भी हम फ्लैश कर रहे हैं कि किस टॉपर ने कितने पॉसंट हासिल कीये हैं और इससे पहले कि जो पोस्ट और आप देख रहे थे ट्वीट्स अर्पिता आप तक आवाज आ रही है येस माम अर्पिता आप टाइम कैसे निकालती थी पढ़ने के लिए कहते हैं कि 10-12 का टाइम काफी डिस्ट्राक्शन वाला भी होता है सोशल मीडिय डिस्ट्राक्शन करता है फ्रेंट्स गूप डिस्ट्राक्शन जाते तो मन नहीं लगता कई बच्चों को पढ़ने में इसके बारे में बताईए और बाकी बच्चों को भी कुछ टिप्स दीजे पहरे बात मैंने तो कोई ट्विशन नहीं किया था और नहीं मैं सोचल मेडिया से जुड़ी हुई थी मैं होस्टल में रही हूँ तो बहुत कम ही सोचल मेडिया में जुड़ी थी तो पर सोचल मेडिया द्वारा मुझे कोई डिस्ट्रक्शन नहीं हुआ है पूरे टाइम को देती थी और कुछ टाइम होते थे जिसे मैं आप इंटर्टैनिमंट के लिए डेती थी और ऐधर स्टूल के लिए आप हॉस्टल में रही हैं तो हॉस्टल में फ्रेंड्स ग्रूप बहुत जल्दी बनते हैं कई बार नहीं भी बनते हैं और पढ़ने वाले अपने लिए समय निकाल ही लेते हैं कैसे आपने उन लोग को कण्वेंस किया कि आप अभी फ्री नहीं है और आपको पढ़ना है कि हमारे जो रूमेट्स है वो लोग मेरे भावणां को समझते थे और मेरे साथ उतने जादा बाते नहीं कर देथे बाते कर देथे तो बस पढ़ाई से रिलेटेड और अधर सीजियों मेरे को उतना जादा इंक्लूड नहीं कर देथे अच्छा काफी डिफिकल्ट होगा एक्जाम क्योंकि 36 गर्ड बोड को बहुत इजी नहीं कहा जाता है तो कुछ बताएए कुछ टिप्स दीजे कि कैसे लोगों को क्रैक करना चाहिए पहले किस तरीके से समझने चाहिए एक्जाम्पल्स को और फिर कैसे एक्जाम देना चाहि सुरू से हरे एक चीज को अच्छे से समझ कर पढ़ना चाहिए और स्कूल में जो टीचर कहते हैं उसका पालं करना चाहिए और ज्यादत ज्यादत पढ़ाई को देना चाहिए और पूरे मन से पढ़ना चाहिए हॉस्टल से कभी आपने सोच वा कि आप घर भी जाएं या सिर्फ हॉस्टल में ही रहके आपने पढ़ाई की और सपोर्ट आपका पेरेंट्स की तरफ से पेरेंट्स क्यों से तो पूरी फूर सपोर्टी मैं जब मुझे छुटी मिलती तभी मुझे घर जाना होता था बीज में कभी छुटी नहीं लिए और अलग से कोई छुटी नहीं लिया था अच्छा ये बड़ा प्रेड़ना देने वाली चीज है कि आप हॉस्टल में रही और सारी चीजों से दूर रही बावजुद इसके आप कई लोग यह भी कहते कि हमारे पास बुक्स नहीं है हमारे में काबिल तारीफ है आपकी मेहनत और आप जो भी कह रही हैं आपको हर एक बच्चा इस वक्त लेकिन एक ये भी चीज बताईएगा कि distractions किस तरह के आते हैं friends की तरफ से भी आप कई बार family से बात करती होंगी तो आप emotional भी होती होंगी कि आपको घर जाना है या घर में time spent करना है बावजूद इसके आपने अपने आपको solid कैसे रखा सबस्क्राइब तो घर वाले मुझे घर आने से मना करते थे कि वहां रहके पढ़ों करके और सारा चीज अच्छा ही रहा और मैंने कभी भी किसी बात के लिए जिद नहीं करी और अच्छा एक चीज और अपसे पूछना चाहूंगी कि जब आपने रिजल्ट देखनी के लिए अपना रोल नंबर डाला और फिर आपने आगी का प्रोसस किया जब आपने percentage पर नजर डाला वो feeling क्या थी आपकी expectation के हिसाब की feeling थी आपको लग रहा है कि आप और भी अच्छ कर सकती थी या आपने इतना ही किया था अच्छा आपका सबसे बेस्ट सब्जेक्ट कौन सा गया था mathematics जिससे सब भागते हैं वही आपका best गया वो कैसे आपने solve कर लिया इसके लिए कोई tip देना चाहेंगी कैसे आप समझती थी या अच्छा आपके खाने का डाइट का भी कुछ बताईए कि कुछ special चीज़े आप लेती थी डाइट में जिससे कि आपको पढ़ाई में interest लगे जो यहां पर मिलते थे वही खाड़े थे सुबह नाच्टे दुपहर में चावल और शाम को दिना चाले बहुत शुक्रियार पिता आपने हमसे बातचीत की और आपने जो भी अनुभव है वो साजा किया ताकि जो भी बच्चे आपको सुन रहे हैं वो भी इसी तरह आगे बढ़े आपको बहुत सारी शुब कामना है तो दसवी और बारवी के रिजल्ट क्योंकि घोशित हो चुके हैं और रिजल्ट्स क्या कुछ आए हैं वो भी हम आपको दिखा रही है बारवी की अगर बात करें तो महक अग्रवार जिन्होंने 97.40% लाकार फर्स्ट आपर बनी है कोपल जिससे थोड़ी देर पहले हम बात भी कर रहे थे आप लोगों ने सुना भी 96.80% जिन्होंने हासिल किये हैं और आयूशी गुपता थर्ड पोजिशन 96.80 जिन्होंने कहा कि काफी मैनत पेरेंट्स का सपोर्ट और एक कॉन्फिडेंस जिन्होंने आगे बढ़ाया तस्वीर आप देख रहे हैं सिमरन शब्बा की ये तस्वीर आप देख रहे हैं 99.50% फर्स्ट टॉपर टेंथ की पेरेंट्स के साथ और उनका ऐसा कहना है जब उन्होंने बातशीत भी की लोगों से वहाँ पर जो मौझूद थे कि पेरेंट्स का सपोर्ट काफी अच्छा रहा इसलिए कहते हैं कॉन्फिडेंस में रहें और मेहनत करें अपने मेहनत पर अगर आपको कॉई भी चीज नहीं रोख सकती हालाकि अगर नंबर कम भी आए हैं तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हर बर एक चांस है आपको जो मिलता है और एक दरवाजा खुलता है और फिर उससे कई opportunities आपको मिलेंगी इसलिए निराश हो का जो परिणाम है वो उत्तिन जो चात्र हुए थे उनका प्रतिशत करीब 0.56% बढ़ा है इसी तरह higher secondary का भी result अगर देखें तो 0.78% बढ़ा है इसके अतरिक्ट एक और positive feature यह जो देखने को मिलता है वो यह है कि first division से जो पास हुए है candidates students उनका प्रतिशत बढ़ा है जी प्रतिशत कर दिया गया है तो सुन रहे थे आप काफी अच्छा इस बार रिजल्ट रहा है और पिछले साल के मुकाबले आनि 2023 के मुकाबले 2024 के रिजल्ट काफी अच्छे रहे हैं और काई percent आगे बढ़े हैं सबसे बड़ी बात है कि लड़कियों ने जबर्दस्त प्रदर्शन किया है शानदार प् हाइस 99.50 इससे संदर आ सकता है कि 10th की जो टॉपर है शबबा आप जिनकी तस्वीर देख रहे हैं अपने टेलिविजन स्क्रीन पर कितनी महनत की उन्होंने और सबसे बड़ी बात है डिस्ट्राक्शन से हटके महनत बहुत जादा जरूरी है और जिस भी चीज में आप काम कर रहें उसे लगन से करिए तो उसमें सफलता जरूर हासिल होगी सिम्रिन शब्बा की तस्वीर 10 की टॉपर है सिम्रिन और उन्होंने 99.50 पॉसेंट जो है हसल किये है इसके अलावा और भी कई ऐसे टॉपर जिनके नाम हम आपको दिखा रही है बारवी के टॉप 10 में 4 तो किसी संसाधन के भी पढ़ाई की और वो आगे बढ़े हैं बाजी मारी उन्होंने आप भी देख सकते हैं जिन्होंने अब तक रिजल्ट नहीं देखे हैं cgbsc.nic.in वेबसाइट पर जाकर रिजल्ट देख सकते हैं फिलाल लड़कियों ने बाजी मारी है और धेर सारी शु जिसके बाद कहा जा रहा है कि जो परसंटेज है पास होने के वो बढ़े हैं दस्वी और बार्वी का रिजल्ट और प्रिक्षाक नितिगे आजुके हैं बढ़दा बजार की रहा इस पर टापर रहा हम लड़कियों ने बाजी मारी है हमारे साथ मौजूद है कोपल जी जो मामी पापा का तो सबसे जादा सायोग था मेरा एक शेडियूर को डिसिप्लेंट बनाने में उसके लिए मामी पापा को बहुत सायोग था और पढ़ाई में तो टीचर्स का भी आगे क्या कर्मी का प्लाना बारी में इतने अच्छे नतिज़े आप क्या हैं आगे में को क्योंकि उम्मीद थी कि बच्ची का कही ना कही नाम आएगा और टॉप सेकंड में यह तो एक दमान इस्पेक्टर रिजल्ट रहा है लेकिन उसकी मेहनत आई सामने आई उसने इतना मेहनत किया था तो काफी मतलब तक शाहत नहीं में पापा यहां पर हुआ है कैसे कैसे ही किस तरह सब्यारी इसके आशने पढ़ाई को लेकि शुरू से ही बहुट जागा सजग रही है तेंफ में इसने नाइटी टू परसंट मार्च से बीसी से उसने पढ़ाई कि लगोज़े विद्याले से उसके बाद से लेवन और फेल्ट में उसके आतना नान जोईं किया तो उनकी देखरे को हैं उनकी पूरी गाइडेंस में उनने पढ़ाई अपनों पूरी के रही है और यह जो आज रिजल्टा है है उनकी मार्च के बारा साल परस्टा का लिए पढ़ाई देख सकते हैं बारा साथ मौजूर की संतानवे जो टापर की है विद्या कोपल उनका नाम घोसित हुए है और जश्पुर की सिम्रंद सब्बा ने टेंथ की परिछा में पूरे प्रदेश में पहला इस्थान हासिल किया है हमारे साथ मौदूद है सिम्रंद सब्बा सफ्रे परदे आपको बहुत बढ़ाई कैसे ये मुकाम हासिल किया आपने कैसे तयारी की थी कौन सी स्कूल की छातरा है आप और इसकूल में कैसा सही हो गता सिक चपूँ कोई स्वामी आत्मान गवर्मन्ट इंग्लिश मिडियम स्कूल में पढ़ती हूँ टेंथ में मैंने वहां एड्मेशन लिया है और वहां का पढ़ाई बहुत ही अच्छा है महां के प्रिंसिपल भी बहुत अच्छा है और घर के सिती कैसी है आपके पिताजी क्या करते है मेरे पिताजी का एक टेलर शॉप है ओके टेलर वो और यह टेलर में ही दुकान में रहते हैं मेरी ममी हाउस वाइफ है मेरे भईया स्कूल के एक स्टूडेंट है वो टू अल्थ में पढ़ाई कर रहे वी और घर का जो एट्मोस्फियर वो बहुत ही अच्छा था सपोर्ट मिस्टर बैरो भॉमिक, मिसिस संगीता यादो, मिसिस सभीता यादो, सचीना मिंज, मन्जु भारती और भी बहुत सारी टीचर्स है तो यह इनों ने अपने जो सफलता का स्रे है वो सिक्षकों को अपने परिवार जनों को दिया है इस छात्रा के परिजन हमारे साथ उसका इस्थान हासित किया है, कैसा लग रहा है? आज नया नहीं है और आसा है कि आगे भी और अच्छा मेहनत करेगी तो आप देख सकते हैं कि ये सब्बा जो तो आप देख सकते हैं कि सिम्रन सब्बा के परिवार के साथ हम मौजूद थे और सिम्रन सब्बा से हमने बात की उनके परिवार जनों से बात की परिवार में खु हैं और इनके जो गाउं महले के लोग हैं उनमें खासी खुशी का महल यहां पर देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हैं सिम्रंद सब्बा का परिवार हमारे साथ मौझूद है और यह एक्स्क्लूसिव तस्वीर सिर्फ सिर्फ कि अ तो न्यूस एटीन पर टॉपर एक्स्क्लूसिव आप देख रहे हैं तेंथ की टॉपर सिम्रंद को देख रहे हैं आप सिम्रंद सब्बा जो की 99.50% लेकर आई हैं और फर्स टॉपर है दीपक हमारे संबादाता साजुने हैं दीपक आप इस वक सिम्रंद के साथ मौझूद ह उनसे जानिए कि उन्होंने पूरा स्केडूल कैसे फॉलो किया पढ़ने के लिए उन्होंने कितना समय निकाला उनका सपोर्ट सबसे ज़्यादा किसका रहा है उनके लिए और क्या है उनके सफलता के पीछे का राज डिचे सवाल को भी सुन रही है बताशिये कि आखिर सफलता का पूरा सब्ड़ी और किस तरीके से पूरी सफलता आसला कuning है इसका रेडिट जो हैं आप पैरेन्स को दरना स्वांगी अपने भाई को दरना स्वांगी और स्कूल के सभी जितने भी टीचर्स हैं को दरना सूं आप मेरी आवाज अगर सुन पा रही है तो सवाल ये है कि जब आपने रोल लंबर डाला अपना रोल लंबर डालने के बाद जब आपने अपने रिजल्ट देखें आप टीवी भी शायद आउन करके रखी होंगी आप न्यूज एटीन देख रही होंगी उसमक्त जब आपका नाम फ्लाश हुआ आपकी फीलिंग कैसे थी आप वो बताईए फिर धिरे धिरे आगे हम डिसकस करेंगे कि आपने कैसे अप्रिले टाइम निकाला बहुत ही ज़्यादा खुश थी मैं उस ताइम आपके साथ उसक्त कौन था और जैसे मैंने अपने नाम मेरी मम्मी थी मेरे साथ कैसे आपने उन्हें बोला कितरे परसंट आए हैं क्या रहा फिलिंग मेरे भईया को मेरे भईया ने मुसे बता है कि 99.5 पॉसेंट आए है अभी तक मैंने रिजर्ट नहीं देखा है उन्हीं नहीं देखा है ठीक है मम्मी की वर्डिंग्स क्या थी आपके लिए वह कुझ लिए कि मारे रोने लगी मम्मी भावुक हो गई है आपके लिए भावुक भरा पले और अभी भावुक हो रही है क्योंकि आप शायद यह जानती है कि आपने कितनी मेहनत की है और आपने कितना वक्त निकाला है कई बार ऐसा कहते भी है लोग की विए कि टैंट में बहुत डिस्ट्राक्शन होता है उन लोगों के लिए भी कुछ बताए जो लोग डिस्ट्राक्ट होते हैं आपका बेस्ट एक्जाम कौन सा गया किस सबजिक में आपका बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा आपको क्या लगता है सबी सब्जिक्त अच्छा गया था और हाइस्ट मार्क्स किस में आये थे अभी मैंने मार्क्स नहीं देखा है ठीक है मैं आपसे दोबारा बातशीत करूंगी और उमेश भी मेरे संबादातर रोएं उमेश आप इस वक्त किस टॉपर के साथ मौजूद हैं उनसे बात कीजिए पूछे की सफलता के पीछे का रास क्या है और अच्छा दिन उनके लिए इंतजार खत्म हो गया रिजल्ट आ गए बिल्कुल त्वेल्थ क्लास में फाइफ्ट रेंक है इनका आया है वेदांती का सर्मा मेरे साथ मौजूद है क्या सफलता के पीछे क्या मूल मंत्र रहा है आपके पढ़ाई ज्यादा देर तक सिटिंग पावर होना चाहिए किस तरीके से करती थी महनत तैयारियां जोज मतलब सुबह जल्दी उटके पढ़ना और रात को लेट तक पढ़ती थी और बस कोई एक लक्ष आपने बनाया था कि इतने घंटे पढ़ाई करना है और फिर आगे आपको यह तैयारी करके आगे इस मुकाम तक पहुंचना है क्या पीछे लक्ष क्या था अच्छा परसेंट आना था ट्वेल्थ में 90 के अबब लाना था परसेंट तो उसके लिए पढ़त के पीछे कौन है आपी चरस के अलावा कि आपके माता पीता भी पूरे आपके आपके जो सफलता उसके पीचे है और टीचर वह स्कूल के विलकुल के ठीट Wr. है डिगे इससे ज्यादा में मॉमी पॉपा घ्री किस तरे की त्यूर्वाट एक्जाम में आंसर शीर को कैसे कैसे लिखते हैं और किस तरीके से पढ़ना होता है और मम्मी भी मतलब टाइम टाइम पर आके मोटिवेट करना और बताना की मतलब कोई बात नहीं कम नमबर है और दीदी भी पूरा सपोर्ट करती थी अब वेदान्तिका चुकी तो आगे क्या कुछ तैयारी है वेदान्तिका की अभी कॉलेज में दूशन के लिए कुछ-कुछ एंट्रेंस एक्जाम दूँगी और फिर उसके बाद गवर्मेंट जोब के लिए तैयारी करूँगी आठाटिके डियर करें और समाच की सेवा करेंगी किस तरीकेसे आप जंता के बीच एक्ट एक्ट होंगी कैसे उनकी मदद करना चाहेंगी ॉ पीश्ट की जरी क्टिक है वहत खास पलें उन तमाम चात्रों के लिए जिन्होंने महनत की थी और कड़ी महनत की